दोस्तों नमस्कार हमारे उद्वपूर के लिए एक बहुत बड़ी खुश कबरी है खुश कबरी का मतलब तो यह के यह मेरे साथ खड़े हुए है किरन जी कोठरी किरन जी कोठरी पहले बापु जार में इनका पिता जी का मकान था अब इन्होंने शादी कर लिए और इनके बड़े हुए है अनुप जी कोठरी किरन जी को मैं भी जानता हूं आप सबी जानते हैं लेकिन ये लगबग चार लाक इकावन हजार का ये चेक आज परदान मंत्री सकोष में दे रहे हैं आज 31 मार्च हैं किरन जी आपको बहुत बदाई और अनुप जी आपको भी सब्सक्राइब करें लोग बहुत परेशान है इसलिए हमारे दिमाग में आया कि हमें भी कुछ मदद करनी चाहिए लोग बहुत परेशान है इसलिए यह विचाना है यह आप क्या बिजनेस है हमारा प्रोपर्टी का बिजनेस है गोल्ड का भी है प्रोपर्टी का भी है चलो बगवान आपको बहुत-बहुत कुछ देवे आशी अनुप जी आप भी कुछ बोलन दोश्वत तो यहां सर इसा है कि आपी देश बहुत और देश की जंचा के लिए भी दवायां खाने का राशन का जितना बन सके देश को बली सो रुपर पांसो रुपर दे जाए इससे देश को उबरा जाए मैं इस तरफ से कहना चाहूंगा मैं अपनी एक मन की बात और कहना चाहूंगा करन कि आज से लगबग मैंने 20 बरस पहले इस मेवाट केबल पे मेवाज न्यूज पे एक गीत संगीत प्रतिकुई तक रही थी देश भक्ति गीत और आपकी धर्मपतनी किरेंट जी ने फर्स्ट प्राइज प्राप्त किया था दोस्तों मैं भी बता दूँ कि उस जमाने में मैंने 20 साल पहले 5000 की फर्स्ट प्राइज इनको दिया था बेंक चोराई पर ये कभी समयलन हुआ था सुरेज जी ओबराय वहाँ पर आये थे हमारे इस प्रोग्राम में क्योंकि सुरेज जी ओबराय भी मेरे दोस्ते बॉम्ब उद्यपूर में उस जमाने में बेंक चोराई पर ये प्रोग्राम हुआ था किरन जी मैं तो चाओंगा कि आज भी देश संकट में है पूरा वर्ल्ड संकट में है मैं चाओंगा कि ये गाने के कुछ लाईने आप गा दे क्योंकि आप बहुत अच्छी गाईक भी हैं प्ली जो शहीद हुए हैं उनकी जरायात करो कुर्बानी तुम भूले न जाओ उनको इसलिए सुनो ये कहानी जो शहीद हुए हैं उनकी जरायात करो कुर्बानी थी खोन से लथ पथ काया फिर भी बंदूक उठा के दस दस को एक ने मारा फिर गिर गए होश गवा के जब अन्त समय आया तो कह गए के अब मरते हैं खुश रहना देश के प्यारों अब हम तो सफर करते हैं अब हम तो सफर करते हैं थैंक यू मैं और लोगों से भी ये अपिल करती हूं कि देश के लिए खुश करें अभी वह संकट में हम लोग किरन जी कोठारी बहुत बहुत धन्यवाद एक बार फिर बता दूं कि इन्होंने लगबग चार लाख इकावन हजार रुपे परदान मंतरी साहतार्थ कोश में दिये हैं उदेपूर से केरोना के संकट से उबढ़ने के लिए दोस्तों ये बहुत खुशी की बात है और मुझे था आज ज्यादा खुशी हो रही है कारण के किरन जी ने आज से लगबग 20 साल हो गया इस बात को 20 साल पहले यही गीत गाया था जब मैंने देश बर्ती प्रतिक्यों था मेवार चेनल मेवार के दुआरा बैंक चुराय पर कराई थी और इन्होंने फर्स्ट प्राइज जीता था लेकिन आज भली वो फर्स्ट प्राइज उजवाने का पांच जार था लेकिन आज मेरे सारे ही पेसे वसूल होगे कारण के देखो यार आपने इतने बड़िया भाई साब मिले आपका परिवार खूब फले यह बहुत बड़ी बात है साब अधनिवाद इसको केबल पर चलाएंगे इसको यूटूब लिंक भी मैं आपको बेज दूँगा दोस्ता एक और खुशकबरी है कि उदेपूर इलेक्टरिक एसुशन के जो भी लोग हैं सभी बाते करेंगे अपना परीचे भी देंगे इन्होंने भी प्रदान मंत्री साहता कोर्स में आज जिला कलेक्टर को आकर अपना चेक दिया है सर आप अपना पूरा परीचे देकर देरे देरे सब बात दरते हैं 11 रुपे का चेक प्रदान किया है यह सभी जो भी परिवाव जोनों को जुरूत हैं उन्हें साहता करेंगे उसके लिए हमने चेक प्रदान किया है मैं अभिशेक जैन इलेक्ट्रिकल असोशेशन में कोशेद्यक्षपात पर हूँ और कलेक्टर मोधिया को आज चेक प्रदान किया है और इसी तरह सभी उदेपुर वासी सायोग करते रहें इस महामारी के समय इसी आशा के साथ मैं रुपेश फारिक हमने जो कलेक्टरिया मोधिया को एक चोटी सी राशी सभी इलेक्ट्रिकल असोशेशन के भाईयों की तरह से एक सायोग प्रदान किया है इसमें हमने जो फिगर चुना है वो एक लाख ग्यारा हजार एक सो ग्यारा रुपे का है जो की चार स्थम्ब है हमने छे स्थम्ब लिये हुए हैं पहला स्थम्ब है प्रसाशन दूसरा स्थम्ब है पुलिस तीसरा स्थम्ब है डॉक्टर चौथा स्थम्ब है सभी सफाई क पांचवा स्थम्भ है मीडिया कर्मी और चटा स्थम्भ है पब्लिक हम यह चाहते हैं कि छेओं स्थम्भ मिलकर इस करोना रूपी जो महामारी है उसका हम नाश करें विनाश करें और उसको हम उदेपुर शहर और इस देश से पूरी तरह से निवरत करें बाय बाय करें धन्य मेवाद जय वारत जय हिंद जय मेवाद प्लीज मेरे यूट्व चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें थेंक यू